काफी टाइम के होता है कहीयों के साथ काफी लोगों को ये प्रॉबलम आती है कि जब लिखते हैं तो उनके एंड्स में क्रैंप्स पढ़ने स्टार्ट हो जाते हैं मेंस कि उंगलियां जो हैं वो लिखते टाइम अकड जाती हैं तो दो मिनिट के लिए पैंसिल ये पैंसिल चोड़ के उनको अपने हाथ को इस तरह से प्रेस करना पड़ जाता है कैसे करेंगे इसके हमने एनर्जी को खटाना है क्योंकि बड़ी हुए है एच 3 का पॉइट मैं आपको बता रही हूँ कि कहां पे है हरी एनडेक्स फिंगर उसमें 2 जोइंट में यहां पे यह point है, second joint में middle finger की side point है, white waller magnet skin के उपर apply कर देंगे, बाहर से यह yellow दिखाई देगा, इस तरह से इसको करने पे, इस point का name है H3, heart meridian का यह point है, H3 पे हमने sedation करनी है, मतला energy बढ़ी हुई है, इसको हमने गटाना है, तो यह हम left hand में treatment करेंगे, मैंने आपको पहले भी बताया है, जो videos मैं front cam से बना रही हूँ, मेरा left hand आपको right hand दिखाई दे सकता है, लेकिन mostly कोशिश मेरी यही होती है, कि आपको दूसरे hand से भी अगर मैं बताऊं तो left hand show, इसलिए मैं बोल देती हूँ, तो यह चीज़ का आपने ध्यान रखना है, इसको आप continuously करेंगे, कुछ days तक regular करे जो आपके cramps पढ़ते हैं, लिखने की difficulty आने लग जाती है, उगलिया कर जाती है, वो जो problem है, वो इससे solve होने लग जाएगी, और calcium को add on करना है, milk लेना है, curd लेना है, बनाना लेना है, calcium products आपने लेने हैं, जिससे कि आपकी जो भी problem है, वो आपकी solve out हो सके, और magnet को लगाने के बाद कभी भी press नहीं करते हैं, मैंने आपको ये काफी videos में ये चीज़ बताई है, उसको लगे रहने देना है, क्योंकि already उनका अपना एक pressure होता है, जो वो meridians के ओपर normally डालते है, magnets लगने के पाद, तो मेरी video को like करना तो आप भूली गए होंगे, मेरी video को like कीजिए, subscribe क और share करना बिलकुल मत भूलिएगा, और कोई भी query है, किसी भी video से कोई आपने treatment करना है, और आपको कोई भी questions पूट करना है, तो आप मेरे को मेरे comment box में लिख सकते हैं, जैसे और comments आती हैं, काफी comments आई हुई है, कि इसके बारे में मैं video बनाएए, तो मैं आपको ये बता र करनी हो, कि email की जगह आप comment box में reply किया कीजिए, ताकि मैं reply देती हो, तो सबको इसका फायदा हो सके, thank you.